राष्ट्र सर्वप्रथम की बात ललित सुमन के साथ कार्यक्रम में आप सभी राष्ट्रवासियों का हार्दिक स्वागत है।
लोकप्रिय हिंदी दैनिक समाचार पत्र इंडिया दर्पण की ओर से आप सभी राष्ट्रवासियों को नव वर्ष 2023 की हार्दिक शुभकामनाएँ। दिल्ली की जनता को सरकार ने नया तोहफा देते हुए 50 नई इलेक्ट्रिक बसों का लोकार्पण किया। लोकार्पण कार्यक्रम में दिल्ली के परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत भी उपस्थित रहे। इस अवसर पर हुए कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दावा किया कि 75 साल में सबसे ज़्यादा बसें दिल्ली की सड़कों पर हैं। 2022 में दिल्ली में सात बसें चल रही हैं, जिनमें 4060 बसें डीटीसी और 3319 बसें क्लस्टर में चल रही हैं। उन्होंने इस अवसर पर डीएमआरसी की 100 बसों को बढ़ाकर 480 बस करने की भी घोषणा की।
आज 50 और बसेस इलेक्ट्रिक बसेस दिल्ली के लोगों को सड़कों पे मुहैया होने जा रही हैं। इसके साथ हमारी अब 300 इलेक्ट्रिक बसेस हो गई हैं दिल्ली के अंदर। बहुत कम समय में हमने इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेस एक्वायर कर ली हैं। इसके लिए मैं सभी ऑफिसर्स का जिन्होंने बड़ी मेहनत करके ये सारी प्रोसीजर्स पूरे किए, उनको भी बधाई देना चाहता हूँ और दिल्ली के लोगों को बधाई देना चाहता हूँ कि ये सुविधा उनके लिए उपलब्ध हो रही है। एक मैं आपको पूरा ओवरऑल दिल्ली में बसेस का जो अब स्टेटस है वो बता देता हूँ। दिल्ली में अब हमारे पास टोटल 7379 बसेस हो गई हैं। ये आज तक की पूरे 75 साल की सबसे ज़्यादा बसेस हैं दिल्ली की सड़कों के ऊपर। इतनी बसेस कभी दिल्ली की सड़कों पे नहीं हुई थी, जिसमें से 4060 बसेस डीटीसी में हैं और 3319 बसेस डिम्स के थ्रू ऑपरेट की जा रही हैं, क्लस्टर में हैं। तो ये हमारी टोटल बसेस हैं। टोटल इनमें से 300 बसेस इलेक्ट्रिक बसेस हमारी हो चुकी हैं। डीएमआरसी 100 बसेस ऑपरेट करता है इलेक्ट्रिक बसेस, लेकिन डीएमआरसी वो ठीक से चला नहीं पा रहा, तो डीएमआरसी की बसेस हमने टेक ओवर करने का प्रोसेस चालू कर दिया है। उसको अब हम ही चलाया करेंगे उनके फीडर रूट्स के ऊपर डीएमआरसी के, और उनकी 100 बसेस डीएमआरसी के फीडर रूट्स पे सफिशेंट नहीं है, तो उसको इस साल बढ़ा के 2023 में बढ़ा के 480 बसेस हम कर देंगे। तो डीएमआरसी के फीडर रूट्स पे 480 बसेस हो जाएंगी। तो ये अगर 100 एग्जिस्टिंग बसेस दिल्ली मेट्रो की जो हम टेक ओवर कर रहे हैं, 100 वो और 300 ये, तो 400 बसेस तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हो गई। बॉम्बे सबसे ज़्यादा बसें बॉम्बे में हैं पूरे देश में, जिसमें 406 बसें हैं।
तो उनसे बस छः बस पीछे रह गए, उसके बाद हम भी सबसे ज़्यादा बस वाले दिल्ली में हो जाएंगे, इलेक्ट्रिक बसेस वाले। आने वाले समय में इस साल 2023 के साल में डेढ़ हज़ार और नई इलेक्ट्रिक बसेस खरीदने जा रहे हैं। तो अभी ऑलरेडी 300 बसेस हैं, ये 300 बसेस के साथ हमारा फेज़ वन पूरा हो जाता है इलेक्ट्रिक बसेस का। अब फेज़ टू होगा जिसमें 1500 और बसें खरीदी जाएंगी, वो 2023 में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। 2023 के एंड तक 1500 और बसेस खरीद के 1800 ये और 480 वो, तो 2280 इलेक्ट्रिक बसेस अपने पास 2023 दिसंबर तक हो जाएंगी। 2025 के अंत तक, इसके अलावा दो बाईस सौ अस्सी जो बसेस हैं, इसके अलावा हमारे पास 6380 बसेस और खरीद रहे हैं इलेक्ट्रिक बसेस अगले दो साल में। 2025 के अंत तक ओवरऑल पिक्चर होगी कि 10,480 बसेस टोटल होंगी दिल्ली में, जिसमें से 8,280 बसेस इलेक्ट्रिक बसेस होंगी। 80 परसेंट बसें दिल्ली में इलेक्ट्रिक बसेस हो जाएंगी 2025 के अंत तक। तो अगर इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेस आएंगी तो हमें इसके साथ साथ उनकी भी चार्जिंग स्टेशंस की खूब ज़रूरत पड़ेगी, बस डिपोज की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस डिपो के इलेक्ट्रिफिकेशन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। छप्पन बस डिपोज को इलेक्ट्रीफाई किया जा रहा है। ये पूरा डेढ़ हज़ार करोड़ का बजट है। इसमें तीन डिपोज को ऑलरेडी इलेक्ट्रीफाई किया जा चुका है। सत्रह डिपोज को जून 2023 तक किया जाएगा और 36 डिपोज दिसंबर 2023 तक हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि दिल्ली में पोल्यूशन को कम करने की दिशा में ये कितना, एक तो बसें तो बहुत अच्छी हैं ही, इनमें बसेस में सारी मॉडर्न फैसिलिटीज़ हैं, जितना भी जो भी हम सोच सकते हैं सारे हैं। जीपीएस सिस्टम है, पैनिक बटन है, इन कैमरा है अंदर, सब कुछ है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा फ़ायदा इन इलेक्ट्रिक बसेस का है कि जो पोल्यूशन की अपनी दिल्ली में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, जिसको सारे दिल्ली वालों ने मिलके इसको काफ़ी सॉल्व किया। आज सात साल में सबसे ज़्यादा क्लीन ये वाला पिछला साल 2022 रहा है इन टर्म्स ऑफ पोल्यूशन। अभी भी और काफ़ी कुछ करने की ज़रूरत है, लेकिन ये पोल्यूशन में भी जो अचीव किया उस दिशा में इलेक्ट्रिक बसेस का ये जो एक्विजिशन है ये बहुत बड़ा काम करेगा।
मदर इंडिया पत्रिका की ओर से आप सभी को नव वर्ष 2023 की हार्दिक शुभकामनाएं।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात ललित सुमन के साथ कार्यक्रम में हम आपसे आज यहीं विदा लेते हैं। अन्य खबरों के लिए आप बने रहें। राष्ट्र सर्वप्रथम, वंदे मातरम, जाग उठा है भारत।